तो Brahmastra के trailer की छोटी छोटी डिटेल निकालेंगे पॉइंट टू फाइव एक्सपी में, बट पहले ये लोएस्ट बजट है किसी मार्वल मूवी का और ये है Brahmastra का बजट। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है, कंपेयर करना बंद करो दोनों मूवीज़ को। तो और कभी भी लाइक ऐसा देखो कि यार बजट कितना है उसके। अब मूवी की ओर बढ़ते हैं तो एंट्री होती है नागार्जुन सर से और वहाँ पे उनको नंदी अस्त्र का पावर दिखाया गया है। और यहाँ पे अगर तुम देखोगे तो वो भागते हुए आ रहे हैं और बहुत लाइटनिंग सी लाइक स्पीड सी है उनके पास, और वो बुलकिया कंस्ट्रक्ट तैयार करते हैं। और यहाँ पे अगर एक चीज़ और गौर करोगे तो उनके बैंड से पावर निकल रही है, मतलब उनके हाथ में जो करा है वो उनके पावर का सोर्स है। और यहाँ पे हर एक लाइक जिस जो भी अस्त्र है सब एक कंस्ट्रक्ट फॉर्म कर सकता है। तो यहाँ पे ये बहुत ही तगड़ी डिटेल दी गई है कि वहाँ पे लाइट जनरेट होता है पहले, तुम देख सकते हो पावर वहाँ पे से स्टार्ट होती है, तब वो आ करके पंच करते हैं। तो इससे ये बात पता चलती है कि इनके पास शायद स्पीड हो सकती है और बुल का स्ट्रेंथ तो वो कंस्ट्रक्ट करने के लिए तो है ही। तो ये बहुत ही अच्छा वीएफएक्स सीन लगा मुझे, लेकिन सबसे बेस्ट कौन सा लगा वो मैं बाद में बताऊंगा। बट यहाँ पे देखो टकराता है और बहुत ही अच्छा सीनेरियो क्रिएट करता है यहाँ पे। ये सेकंड सीन की बात करें तो यहाँ पे ये कौन सी एक्ट्रेस है मुझे कोई आइडिया नहीं है, बट इनके पास वाटर का पावर है। और यहाँ पे ये सीन दिखाया जा रहा है कि ये वाटर के वेव्स को कंट्रोल कर पा रही है या वाटर के अंदर से निकल रही है, ये भी एक बात। trailer थोड़ा सा आगे बढ़ता है तो ये एक जंगल का सीन दिखाया गया है और उसका पीछा कोई फायर नुमा फीनिक्स टाइप का ऑब्जेक्ट कर रहा है। और ये बंदा भी यहाँ पे तभी दिखाया जाता है फायर के रूप में। अब हो सकता है ये शाहरुख खान हो, बट इस कैरेक्टर के लेके बहुत ही पेचीदा चीज़ें दिमाग में चल रही है मेरे, मैं आगे बात करूँगा। यहाँ पे हम वो सीन देख सकते हैं जहाँ पे सारे लोग मिल करके अपने अस्त्र को एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं हवा में, सम काइंड ऑफ थिंग। अब ये सीन शायद पुराने टाइम का हो सकता है क्योंकि यहाँ पे सबके हाथ में एक अस्त्र है और सारे आगे की ओर चले जा रहे हैं, तो ये पुराने टाइम का हो सकता है। इससे का थोड़ा आगे बढ़े तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मोनी रॉय भी अपना पावर डिराइव कर रही है एक उसके आर्म पे लगे हुए स्टोन से। अब वो कौन सा अस्त्र है पता नहीं। उसके बाद हमें ये सीन मिलता है त्रिशूल को बुलाने का और काफ़ी तगड़े तरीके से इसको इंचेंट किया गया है। ये डायरेक्ट उसके हाथ में आकर के रुक रहा है ये त्रिशूल, बट काफ़ी अच्छा वीएफएक्स लगा मुझे इसका। उसके बाद हमें एक और सीन दिखाई जाती है इस लड़की की, जिसमें इसने हाथी के सूंड टाइप का कुछ कंस्ट्रक्ट किया है जो कि गणेश शास्त्र हो सकता है। अब आते हैं one of the best scenes पे, और ये मुझे बहुत ही तगड़ा लगा। अब ये भी कौन सा एक्टर है कोई आइडिया नहीं है, तुम स्लो मोशन में भी नहीं देख पाओगे कि कौन है, बट क्या ही तगड़ा सीन है ये, क्या ही तगड़ा सीन है, मतलब मज़ा ही आ गया ये वाला देख करके। तो काफ़ी मज़ेदार है। और यहाँ पे देख रहे हो इसके पाँव में एक कड़ा है जिसके थ्रू ये पावर जनरेट करता है, और फिर ये भी एक कंस्ट्रक्ट, तो सारे ही कोई ना कोई कंस्ट्रक्ट फॉर्म कर सकते हैं।
और यहाँ पे ये हनुमान जी का रेफरेंस दे रहे हैं तो हो सकता है कि कोई हनुमान जी से रिलेटेड अस्त्र हो। अब यहाँ पे ब्रह्मास्त्र का एक लुक दिया जाता है, बट यहाँ पे ये मूवी में ये होने वाला है कि तीन पार्ट्स में ब्रह्मास्त्र का अस्त्र मिलेगा, ऐसा कहा जा रहा है एटलीस्ट। तो ये शायद हो सकता है कि बाद में या लास्ट का सीन हो या पोस्ट क्रेडिट सीन हो, क्योंकि trailer में कोई आइडिया नहीं दिया गया है इन सब चीज़ों का। अब यहाँ पे ये एक लास्ट जनरेशन, ये वही पॉइंट हो सकता है जहाँ पे ब्रह्मास्त्र स्टार्ट हुआ हो, या हो सकता है कि ये सर्कल ही एक पार्ट हो, बाकी के दो पार्ट्स और अलग अलग हो। अब यहाँ पे हम रणबीर कपूर को पहली बार देखते हैं जो कि किसी डीजे या ऑर्केस्ट्रा में जा रहा है। यहाँ पे एक और दिक्कत हो रही थी कि लोग बोल रहे थे कि मंदिर में कैसे वो जा जूता पहन के जा सकता है, जो कि तुम ये सीन में देख सकते हो। बट जो मंडप होता है किसी भी दुर्गा पूजा का, तो उसके अंदर जूता पहन के जा सकते हैं, मंडप के मंदिर में नहीं जा सकते। तो हो सकता है ये मंडप का सीन हो, मंदिर का नहीं। जस्ट क्लियरिफिकेशन दे रहा हूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पे ये डीजे का रोल प्ले कर रहा है, तो यहाँ पे डीजे मतलब मस्त बलम पिचकारी वाला वाइब आ रहा है। तो फिर यहाँ पे ये अलग सीन है, ये कहीं और किसी और जगह का सीन है जो कि बीच में डाला गया है। और ये तो रोमांटिक गाना होगा कहीं पे, बट ये बीच बीच में सीन्स अलग अलग जगह से दिए गए हैं, एक जगह का नहीं है, क्योंकि कपड़े ऑब्वियसली डिफरेंट है। और trailer को बहुत ही ब्लैंक रखा गया है, मैं बताऊँ तो कहानी का कोई आइडिया नहीं चलता कि स्टार्ट और एंड कैसे होगा। तो इस कैरेक्टर का इतना ही है कि ये डीजे है एक और गाना वाना बजाता है जगह जगह जा करके, डांस भी कर रहा है। तो ये एक टिपिकल बॉलीवुड टाइप की चीज़ है, बट ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इतनी लिबर्टी तो बॉलीवुड वाले ले ही सकते हैं। और डीजे है तो तुम देख सकते हो पीछे में एकदम प्लैंक कर रहा है डीजे शिवा, डीजे शिवा। अब यहाँ पे ये वो सीन हो सकता है जहाँ पे ये जाके आलिया भट्ट से मिले, और ये इस सीन में ये कुछ रियलाइज़ नहीं कर रहा होगा, बस आलिया भट्ट को देख के एडमायर कर रहा होगा कि हाँ वही सीन है। और यहाँ पे ये दोनों मिलते हैं और इनकी लव स्टोरी स्टार्ट होगी इस बेसिक सी पॉइंट से। बट बस यही डर है मेरे को कि यहाँ पे प्यार की शक्ति, ताकत, वो वाली चीज़ें ना दिखा दे। लाइक लव एंगल रहे कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट प्यार की ताकत से जीत गया वो, बस वो चूतियापा ना करे। वो चूतियापा कर दिया तो फिर टट्टी बन जाएगी मूवी। अब ये सीन बनारस का है ऑब्वियसली, क्योंकि ये बनारस का सीन क्यों है, क्योंकि बनारस में ही फर्स्ट टाइम ये ईसा को बताता है कि मेरे पास पावर्स हैं। टिपिकल बॉलीवुड स्टाइल वाला सीन चल रहा था वो। अब यहाँ पे ये चीज़ अगर एक गौर करोगे जो कि ये बोट में है, तो ये फायर को अट्रैक्ट करता है अपनी तरफ। जैसा कि इस सीन में देख सकते हो कि इसको अपने पावर पे कंट्रोल्स नहीं है और फायर इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। यहाँ पे देखो ये फायर इसकी तरफ आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ है, ये गौर करने वाली बात है यहाँ पे। और काफ़ी अच्छा दिखाया गया है कि इसके हाथ से नहीं फायर किया, फायर इसकी तरफ आया, तो ये कंट्रोल कर सकता है, अभी जनरेट नहीं कर पा रहा होगा अभी। तो ये स्टार्टिंग का ही सीन होगा ऑब्वियसली। और यहाँ पे ये बहुत ही तगड़ा तरीके से बताया गया है कि फायर इसकी तरफ आ रहा है। वैसे सेचुरेशन कुछ ज़्यादा ही है तो फायर थोड़ा ये लग रहा है, बट ठीक है, चलता है।
और ये फायर जो है ना, ये पानी में लगा हुआ है, किसी दिए पे नहीं लगा हुआ है। अब पता नहीं पानी में कैसे आग लग गया या वहाँ पे तो दिया होना चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि हर जगह दिया जल रहा है, बट फिर भी इट्स ओके। अब सीन आगे बढ़ता है और यहाँ पे ईसा को बताता है कि इसको फायर से हर्ट नहीं होता, जलता नहीं है ये। और तब ईसा को भी पता चल गया होगा, ये भी मूवी के स्टार्टिंग में ही हो गया होगा। ये भी अच्छी चीज़ है कि लाइक अगर लव एंगल को थोड़ा सा कम रखे कि वो ऐसा वाला just like basic love angle रखे तो मज़ा ही आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि मैं यही चीज़ मुझे बहुत दिक्कत देगी और बहुत ही डिसअपॉइंट हो जाऊंगा मैं कि प्यार की शक्ति वाला सीन ना कर दे बस। बाकी सब इसमें बेस्ट लग रहा है मेरे को। अब सीन में थोड़ा आ गया है तो हम देखते हैं कि डार्क साइड ने, मतलब काली शक्तियों ने कैप्चर कर लिया है रणबीर कपूर को, और उसके लॉकेट जल रहा है, उसमें कुछ चीज़ें आ रही हैं, उससे बाहर नहीं जा रही हैं, उसकी तरफ आ रही हैं, तुम जैसा सीन में देख सकते हो। बट क्या आ रही है, क्या कंस्ट्रक्ट कर रहा है, ये पता नहीं चल रहा है, बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं है। अचानक से बीच का सीन डाल दिया पूरा। यहाँ पे ये बताता है कि कोई ज़्यादा ही डार्कर साइड है जो कि इसके पीछे पड़ रहा है। अब ये सीन मुझे लगता है कि यहाँ पे ये लोग किसी मतलब गुरुकुल टाइप के जगह पे गए होंगे जो कि अमिताभ बच्चन चला रहा होगा। और ये स्टार्टिंग का सीन अगर तुम्हें याद होगा कि यहाँ पे जब सारे लोग अपने अस्त्र को ये कर रहे थे, उनके पावर एब्जॉर्ब कर रहे हैं क्योंकि वो ऊपर से आ रही है, तो कुछ इंचैनमेंट होता होगा। और तब हमें फर्स्ट लुक मिलता है अमिताभ बच्चन जी का, और उनके फाइटिंग स्किल्स को भी दिखाया जाता है कि वो एकदम तगड़ा फाइटर और एग्री यंग मैन लुक वाला है। ओल्ड मैन नहीं बोलूँगा, यंग मैन ही लुक है इनके पास। और फिर एक और ग्लिम्स मिलता है हमें नागार्जुन सर का, वो नंदी अस्त्र को बुलाते हुए अपने मंत्र से। और यहाँ पे मुझे लग रहा है कि ये रणवीर और आलिया को प्रोटेक्ट कर रहे होंगे किसी से, शायद मौनी रॉय के कुछ गुंडे आए होंगे जो कि डार्क साइड वाले लोग हैं, वो आए होंगे। और यहाँ पे हमें फर्स्ट ग्लिम्स दिखता है। अब यहाँ पे रेड कलर है और तुम्हें याद है वो एस आर के वाला सीन, तो अगर एस आर के इसमें विलेन हुए तो भी एक प्रॉब्लम हो सकती है, अगर नहीं हुए तो ये शिवा शिव जी का ये दिया गया है। अब यहाँ पे बुरे लोगों का जो डार्कर साइड्स हैं, बुरे अस्त्र हैं, उनका सारा का सिंबल रेड ही है। और यहाँ पे ये देख सकते हो कि ये भी बुल का फॉर्म ले रहा है। और यहाँ पे मौनी रॉय जो है वो अब जितने भी पावर्स हैं वो अपने आर्म के पे जो लगी हुई है पेंडेंट उस पे ला रही है। एक और गौर करने वाली बात है कि जितने भी मेंबर्स हैं इस बैड टेन रिंग्स के, सॉरी टेन रिंग वाली वाइब आ गई इसमें, बट सबके गले पे तुम देखोगे कि एक ना एक रेड कलर का लॉकेट लगा हुआ होगा। यहाँ पे अगेन मौनी रॉय भी उसी रेड कलर वाले जगह पे है, तो इस जगह का कोई ना कोई बहुत इंपॉर्टेंट कनेक्शन है जो कि मुझे लाइक लग रहा है कि यहाँ से ही सब एंडिंग होगा और ये पार्ट टू में बताया जाएगा हमें। और यहाँ पे ब्रह्मास्त्र के अटैच होने का एक और लुक बताया जाता है, फिर से हमें एक और ग्लिम्स मिलती है। अब यहाँ पे ये सीन ऐसा हो सकता है कि रणबीर कपूर कंट्रोल करना थोड़ा मोड़ा सीख गए होंगे अपने पावर्स को, और बच्चन साहब की आंखों में खुशी देख सकते हैं आप इस बात को लेकर के। यहाँ पे रणबीर कपूर भी अब अपने अस्त्रों को कंस्ट्रक्ट करना सीख गए हैं, ये तलवार फॉर्म कर सकते हैं। आगे वाली सीन में थोड़ा बताया गया है कि वो गदा भी फॉर्म कर सकते हैं, और काफ़ी इसमें लाइक ऑब्वियसली पी जी थर्टीन रखा गया होगा, मतलब यू ए, लेकिन काफ़ी अच्छी सीन बताई गई है कि लाइक काटम कुटम चल रहा है, मृत्यु मृत्यु का पूरा एकदम तांडव चल रहा है, तो एक्शंस तो भरपूर होगा। अब यहाँ पे ये भी पावर डिराइव कर रहा है कहीं से, और क्योंकि इसके पास कोई अभी तक पेंडेंट रुद्राक्ष के अलावा कुछ दिख नहीं रहा है, रुद्राक्ष ग्लो भी नहीं कर रहा था उसके पास, बट यहाँ पे जैसे देखोगे ना कि ये पावर रणबीर कपूर कहीं से डिराइव कर रहा है और फिर वो गुंडों को ब्लास्ट कर रहा है पूरा, ठीक है। तो हो सकता है कि ये खुद ही एक अस्त्र हो, इसके पास कोई पेंडेंट की ज़रूरत ना पड़ती हो, फिर कुछ और ही लोचा होगा इस सीन में, क्योंकि तुम देख सकते हो कि इसका कोई भी बॉडी का वो पेंडेंट या ये ग्लो नहीं कर रहा है, इसकी पूरी की पूरी बॉडी ग्लो कर रही है, तो ये एक अलग चीज़ हो सकता है। और यहाँ पे फिर से तलवार कंस्ट्रक्ट करके किसी एक विलेन को तो काटा जा रहा है। अब ये विंड पावर भी बताई जा रही है, और ये लास्ट का ही सीन होगा मुझे लग रहा है क्लाइमेक्स में, जब यहाँ गुंडे वुंडे एकदम तगड़ा फाइट कर रहे होंगे। अब ये वाला सीन हो सकता है कि आइदर ये ही हैज़ लॉस्ट समथिंग, कोई मरवर गया होगा, क्योंकि ये पूरा का पूरा गुस्सा है एकदम तगड़ा वाला। अब ये कैरेक्टर में भी मुझे थोड़ा देखना है कि कौन है भाई ये, क्योंकि इसके पावर्स भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। थोड़े और अलग अलग कैरेक्टर्स को ग्लिम्स दिए जा रहे हैं। इसके पास टेलीकिनेसिस की पावर है, चीज़ों को उठा फेंक सकता है। ये नागास्त्र का एक ग्लिम्स है। तो और भी अलग अलग कैरेक्टर्स दिखेंगे हमें इस मूवी में, पता नहीं कैसे कैसे कौन कौन प्ले कर रहा है, बट काफ़ी कैरेक्टर्स हैं। और मोनी रॉय को भी पावर्स एक कंस्ट्रक्ट, मतलब हर अस्त्र कुछ ना कुछ कंस्ट्रक्ट कर सकता है, ये चीज़ दिखाया गया है इसमें। मेन प्रायोरिटी अस्त्रों को और वीएफएक्स को दी गई है, इसीलिए इतने सारे वीएफएक्स हैं। अब यहाँ पे एक और सीन देख सकते हैं मंदिर का, जहाँ पे नागार्जुन सर प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो फिर दोनों को किसी से। तो ये स्टार्टिंग का सीन होगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होगा शिवा, और उसको प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है। ये कैरेक्टर आइदर मेन विलन है और सुपीरियर है सबसे। अगर ये एस आर के हुए और इनका थर्ड पार्ट के लिए तो one of the main villains like Thanos वगैरह दिया गया तो मज़ा ही आ जाएगा देख करके, क्योंकि ये बहुत सारे पावर्स को कंट्रोल कर पा रहा होगा। अगेन यहाँ पे हमें रणवीर आलिया का थोड़ा सा लव एंगल दिखाया जाता है, <clears throat> लव एंगल दिखाया जाता है, शादीशुदा है यार अब वो लोग, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ पे डिस्ट्रक्शन वगैरह कॉज हो रही है बहुत तगड़ी वाली। तो ये लास्ट का सीन होगा या फिर कोई अपना पावर ये ले रहा होगा।
काफ़ी ही बेहतरीन सीन्स हैं और ये जंप कर रहा है कहीं पे तो ऑब्वियसली बच जाएगा। गदा, ये तो वही आश्रम का सीन होगा जहाँ पे तलवार से फाइट कर रहा है और गदा भी कंस्ट्रक्ट कर पा रहा होगा। तो now he knows how to control his power which is a great thing. और लास्ट में जाते जाते फिर वही बात कि वीएफएक्स बहुत ही अच्छा है, मूवी को सपोर्ट देना ज़रूरी है। काफ़ी अच्छी बेहतरीन मूवी लग रही है। और please don't compare it with Marvel और डीसी और हॉलीवुड फिल्म, क्योंकि बजट भी देखो यार, मतलब अपन 300 करोड़ की मूवी को 1300 मिलियन या 13,000 करोड़ की मूवी से कंपेयर कर रहे हैं, it's not a good thing, ठीक है। तो बहुत ही डिफरेंस है और इतना करना, ऐसे लाना वीएफएक्स को करना बहुत बड़ी बात होती है। तो thanks for watching this video, like कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और मिलते हैं किसी नई अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।